आप देख रहे हैं ट्रांस्फोर्मेसमीज एजुकेशन चैनल स्वागत है आपका हमारे इस ट्रांस्फोर्मेसमीज एजुकेशन चैनल पर दोस्तो आज हम अपने इंटर्नाशनल रिलेशन के सीरिज को आगे बहने जा रहे हैं इंटर्नाशनल रिलेशन के पिछली सीरिज में पिछले वीडियोज में हमने फॉरेंड पॉलेशी तक पड़ा था उसके बाद हम मैंने अललव टाइप के रेट्रस्पेक्टिव टैक्स और अफगानस्तान सीरिज चुरू कर दी थी पर इसकी बज़े से इसकी मदद चे मदद चे ये चारों हम बिर्धारित कर सकते हैं अब जो foreign policy हम डिराइब करते हैं बनाते हैं उसमें इन बातों का ध्यान रखलता है कोई भी nation जब बनाते है कि हमें किस nations के सब कैसे relations रखने हैं हर nations के लिए foreign policy अलग होती है जैसे कि जैसे कि अगर हम बात करें पाकिस्तान की पाकिस्तान के लिए हमारी foreign policy अलग है US के लिए अलग है चाइना के लिए अलग है रॉश्या के लिए अलग है जापान के लिए अलग है तो मैं अलब अलब कंटरिस की जाब समाएं तो कुछ common shared values होते हैं उनमे एकॉर्डिंटो सिच्वेशन चेंजस कैन happen तो जहां तक हम बात करते हैं foreign policy में foreign policy को में दो policies के नाम आता है एक होता है idealism इसके बारे मैंना पिछले video में बजाये था और एक होता है tit for tat या फिर हार तवाल इसको बाता है तो idealism में basically क्या होता है idealism ने जो उदारबाद उदारबाद का मतलब होता है कि वो ज्यादा hard power की तरफ प्रेशने करते है military actions की तरफ ज्यादा वो प्रेशने करते है diplomatic actions dialogue peace पे जादा फोकुस होता है जैसे इंडिया पहले उदारबाद इस था अब इंडिया बैलेंस रख idealism में अप्टीट फॉट्यक्ट पॉलिसी जैसे पहले जो जवारला नेहु जी पर जो अमारे देश के पर्थम पर्था मांत्री थी तो फर्स्ट प्राइम इंडिया उन पर यह आरूप बार बड़ लगा यह बहुत सारे चीज जैसे कसमीर का बुद्ता वो 음त में तंद starter उसके बार णने 1962 में जब चाईने अर्वाचर परदेश से पीछे हट चुका था Alfred Harry Karakstad हमारे पास चाईना की उद्भीराम को मान कें बहुत सारे अर्टिकल 370 कि उन्हें से कप दिलों के सफ में जोर्दाख नहीं किया और क्यूं उन्हें तो बहुत सारी उदारबादी उनकी डीसिजन से जो कोस्टंस में आते हैं कटगरे में उनको खड़के ज़गा पर उस समय की सिनर्यों को भी देखने जरूरी है क्रिटीसाइब यदू कर सकते हैं पर सही मैंची तिन जरूरी है कि उससे हिंधिया निूरि इंडिप्टों काट्री था सब्सक्राइब रहा हो और सही है कि इस समय हमें बगधे स्वाइल ह adaptor और अब्ट हैं लेकिन इतना उदारबाद भी ठीक नहीं था अगर पुरी दुनिया और इंडिया कसमी कुछ भी अक्सन लेता अगर पुरी दुनिया और यू-एन सब सलहा देने लगते हैं तो ऐसा नहीं होता तो हर सिख्के के दो कहले होते हैं तो दोनों तरफ से बाते तो होंगे हों नमेसा होती रहेंगे और यह रोख नहीं सकता है कि लेकिन इससे एडियलिजम को समझे जा सकता है कि जब चाइना ने एक तरफ़ा युद्विरान किया इंडिया चाहता तो उस वी इद्विरान को ना माजिए अक्साइचीन ले सकता इंडिया ने भी इसमें दुधिरान को उमाल लिया पीस को पढ़ावा दिया तो उस समय इसे बोलते हैं अडिली ना तो यहीं लिए लिए अब बैलन्स क्योंकि अगर प्रवेब्ली आज के टाइम में जो इंडिया की जियो पोलिटिक और जो जियो पोलिटिक से नहरी वर् अब फोट करे गए ऐसे डोकलाम में इंडिया नहीं किया उसके बाद इंडिया ने अभी पैंगोंग सो लेक में जो किया तो वहां पर भी उन्हें डिप्लोमेटिक गिए दरच की वहां पर भी जड़ब कुई थी उसमें अगर छे इंडियन जवानों के मरने की मुद्ध हो पर आई थी तो उदर से भी चाइना पर ओफिशियल आप रहाते नहीं है तो उदर से भी चालीज पैसालेश जवानों के इंडेड होने की और बहुत सारे लोगों की धायर होने की ख़बरे भी रिकोर्स आइथ लबरी रेप्यूटेट जवारा वसिंटन पोश्क नियॉर् तो कुई सी भी फॉरेंड रिलेशन्स पे फॉरेंड पॉरेंड पॉलिजिस को डिलाइब करने में यह चार फेक्टर स्काम आते हैं पुलिडिकल इसमें डेमोक्रेसी और यूएन ओ यह मैंने एक पार्टिकुलर कंट्री एक कॉंटेक्स्ट में लिका जीसे कि माली यूएस यूएस के हमें अगर फॉरन पॉरेंग बनानी है अब सुलिटिकल इसमें डेमोक्रेसी और इंडिया में डेमोक्रेसी दोनों में डेमोक्रेसी है U.S. तो नाकर आता है, The friendship between India and U.S. Is The Friendship of World's oldest democracy and World's largest democracy मतलना, भारात और U.S. की जो तोस्ती है वो दुनिया की सबसे पुराने लोगतंत और दुनिया की सबसे बड़े लोगतंत की बीच की तोस्ती है यहनिनि थो ен यूद यूदित है वर दोनिया का सबसे बत ना चैणिया का सबसे बड़ा ना चैणीय को कपक्रीर ना सबसे PR मैं नोच करता है को इन प्रश्या को अब्स्स ऐसे 17 बड़ा और प्रश यह में और कि नहीं कि अधान करते हैं हुआ तो Если बात करते हैं इक दूसरी का सप्वेट करेंगे यह लोगा पॉल्स हो करेंगे यूएस में इंडिया के ऐसे यूज कर सकता है और यूएस इंडिया के एरबेस यूज कर सकता है यह सब्सक्राइब हुए जिए मों करते हैं और यूज में कि एक साइज होते हैं आपस में जूएंट फोर्स दोनी इंडिया और इसी भी कंट्रीज के इसके आस्ट हो ना है जुएट्रोंने प्रवाप एएं यूज करती हैं वो military relations होगा strategic relations के अंदब जीदे में साथ still technology support इसे US में कोज ने टेक्नोलगी थिए ये वी Hindiya कोज देदिया गया है Ineo many of us hablarof अफिल इंतोना information होती है sensitive information regarding internal security and sovereignty or democracy तो वो दहां को नाब के है है जैसे जो रोहिंग्या मुसल्मानों का खतरा था इंडिया पे जो मतलब इस निके लिंक हो सकते हैं वस्टए हूं से जो इन भी सेंट्रल गॉपर में था तो उन्होंने यह इन्फोर्मेशन लिंधा गवार्म्मन को घुता है Gое तो इसलिए पार्लेमेंट में और सुप्रिम कोड में भी के सेंटर गवर्नमेंट ज़ार बोला गया था कि यह टेरोरिस्ट हो सकते हैं इसलिए इन्हें वापस लिया जाए इसलिए इसलिए उसके लिए इन्डियन गवर्मन को इसलिए उसके बाद अब रिपोर्ट्स ये भी आए है कि चाइना ने बांगलदेस और मैमार के लिए समझता करवाया है इससे मैमार वह 49,000 रोहिंगया मुसल्मानों को वह आपस लेने के लिए तयाब हो गया है और चाइना कभी दिखाता है कि यह इन्फुएंस है बांगलदेस और मैमार क्योंकि चाइना ने ही मेडियेशन किया इससे खैर चाइना की साइट से फाइदा इंडिया को भी हुआ है रोहिंगया मुसल्मानों अपस जा सकते हैं और यह एक कंसर्न भी होगा इंडिया के लिए तो आगे हम देखेंगे कि यह गवर्मेंट कैसे इस कंसर्न भी हैंडियो तकी है इसके बाद कि को नाधि एकनल ट्रेड होते हैं यह वक्रीट में 2 में में बाद करेंक। इन सब से एक foreign relations बिलाई होती है foreign relations भी तीन फैक्टर से और जो वो है कि और रिलेशन में तीन चीज़ देखते हैं कि वर्ल्ड के भी सिनेरियों क्या चल भी वर्ल्ड में भी किसका बोर्ड बाला है किसका सिनेरियों एसे cold war के समय दो बैलंस था USA और ुसचार की बीहार giàा जो लोग USA की तरफ separating जो लोगी और इसके बाद रुजबूत नहीं रहा और युएसे बन गया सुप्रीम पावर बन गया तो बहुत सब्सक्राइब लगे उसे दोस्ताना वेवार रखने लगे इंडिया ने उसके बाद 1991 में जो LPG अपनाय था युएसे के दवाब में अपनाय था इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व है वो इतना कम हो गये था कि हमाले पास तीन दीन का ही नेक्स्ट तीन दीन का ही खर्चा चलाने राग पैसा था पुरेदेश का तब जो उस समय फाइनन्स मिनिस्टर थे मनुहां सिंग उन्होंने इंडिया को निकाला ही मुश्किल से तो जो सबसे बड़ा उस समय देश हो गया था सब जूग गया लेकिन फिर अभी उसे को काउंटर रंग ले चाइना राशिया साथ में आया तो यूसे की ऑथेंटिकेशन अभी घटी है और रिसेंट में जो अगनिस्तान में होगा उसके बाद तो यूसे की ऑथेंटिकेशन आई परसनल किंगेट जे ऑथेंटिकेशन आई पावर नेश सुप्रीम पावर दिखा था यूसे की मतलब लगवक्त 30-20 परसेंट घट जाएगी यह कोई भी यूसे की जब एक तालिबान जैसा टेररिस्ट और नाइसा यूसे को आउस्ट कर सकता है वीस साल से ता यूसे उसको भटा नहीं पाया तो फिर वो असेंटिकेशन तो घटी लिए और चाइना भी इस बात को बोली रहा है तो हम उस पर रही आते हैं यह बात करते हैं अपने बाले में इन फॉरेंट रिलेशन्स में पुल्टिकल, मिलिटरी, स्ट्रेजिक और एकॉनोमिक रिलेशन्स को इन पहला है कि जो फैक्टर्स होते हैं फॉरेंजक पॉलिसी की यह क्या क्या डिराइब करना चाहिए तो उमें तीन बाते ज세요 को पहला है वो इसका ऑवल बाला है तो उम किसी तरफ चुकें किसी तरफ टाड़ रह Gibiğ उस में वर्ड सेन्यार्यू में पोजिजिशन क्या है इ हमारे future में needs क्या है, सोच क्या है, मैं future में क्या चाहिए ? मैं future में पकिस्तान से better lesson चाहिए terrorism हमें खतम करना है कि terrorism को बढ़ावा देना है क्योंकि कुछ countries के मैं इंडिया के बतने कर रहा हूँ कुछ countries terrorism को बढ़ावा देते हैं like Pakistan like Pakistan वो ठरोडावा देते हैं कि किसी को भी ट्रियों को ख़तम ही करना है, तो फिर वह गॉवर्मेंट से बढ़ा गॉवर्मेंट बस तो पूरी मसीनरी है, पुलिस है, आर्मी है, वह खतम कर सकते हैं, पर ऐसा कुछ दिश नहीं चाहते हैं, जैसे कि पाकिस्तान है, तो वहारी पॉलिसी क्या है, इंडिया क अब हम बात करेंगे कि यह फॉर्ण रिलेशन्स के यहां पर डिलाइविंग फेक्टर्स है और यह आर्टिकल 51 में क्लियरली में सब्सक्राइब करता है जो हम आर्टिकल की इंडिया की जो फॉरंग पॉलसी होगी क्या सी होनी चाहिए यह हमारे समिधान जिर्माता होनी पॉंश्ट्यूशन में कर दो यह इसा पूरी तरह से नहीं पूरी तरह से नहीं नहीं बताया है लेकिन फिर भी उसका ओवर्व्यू के फॉर्णमेंटल चीज़ें और उन्हें चार पॉंट नों बता दियू आर्टिकल पॉंश्ट्यू का मतलब अभियन समझauso है मैं कि कि इए नूग। घ्जन मीं में वत थास्निस नहीं खड़े साहित। भी तेन आंदव्यू रिशात तक्रूंट लिए मुम्हराश्क्र नान अंछों मुम्हर इंप्क्र नेॉत। And if I will mention the name of the state or particular reference to some state of the India, then it will mean some state. But in that political argument, I mean, if I mention the state in general, in general talking, in general conversation, so it will mean the whole nation, any nation. The states are endeavored to, to promote international peace and security. international peace and security. And the guiding principles of the constitution, that to maintain better relations with all the countries, who want to have a better relation with us. So this is clear cut in article 51, you can refer to it. So this has been explained by article 51, that India has been given to us. . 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 करने तोडने की कुछीशत ना करें पाकिस्तान जो बार बार तोड़ता है अपना सब सिंगरं की बढ़ेंडिया पाकिस्तान के बिछ घुन उसबात को लेकल प्रोबलेम हो कि है इन्दिय को इसलिए इंदिया बार-बार मेडियेशन को भार फासा कि पाकिस्तान का Bonjour तो अब हम बात करते हैं यह फॉरेंग रिलेशन्स की बात होगे फॉरेंग रिलेशन्स में और भी इतने फैक्टर सकते हैं किसी भी देस्त जैसे कि मैं बात करूँं टर्की की तर्की और मलेशिया दू ऐसे कंट्रीज है जो अपर उपलिशन्स हों उन्होंने इंडियापोग प्रपलम्स यह एक इस इसलेंगे पीख मिरी तर्थ है इंडिया ने जो रा तो लेखेcl आप टर्क-हां वहां से लेकिन जो सही मैजाद अघ्ला करता। पाकिस्तान के पाकिस्तान को जब ग्रेर लिश्ट में डाला गया था और यह FATF ग्रेर लिश्ट ब्लैक लिश्ट किया है इस बार में भी वीडियो बना देंगे हम इंट्रनेशनल रिफेक्ट्स की सीजिस में इसे बगद जल जाएगा क्योंकि FATF एक ऐसी मतलब संस्था है कि आउयए कड्यरोंकी इस डेवलप्लपेंड बर्क में कर रहे हैं ऐसी तरुर। को बढ़ानेशनल डेने क्र रहा हैं पिर मदर कर रहा है और वो countries money laundering कर रही है और terrorism को बढ़ावा दे रही है उस पर उसको loans मिलने में उसके जब ऐसे उसको ग्रिलिस्ट किया जाए तो उसको IMF, World Bank, याथ किसी भी foreign agencies से, international agencies से loan मिलने में दिक्कत होती है और अगर उसको blacklist कर दिया गया तो वो बैम हुलेगा, तो उसको कही से भी कुछ loan नहीं मिलेगा जो country blacklist हो जाती है वो लगवग बैंकरप्ट से कि तो गार पहल जाती है इसे इरान blacklist में है तो इरान की economic स्थी बहुत खराब हो चुकी है पाकिस्तान अभी greylist में है कि पाकिस्तान ने इतने टर्रोरिस्त उसको बढ़ावा दिया है आप बिलीग नहीं करेंगे कि पाकिस्तान के रेजिडेंट्स जो 101 यूएन दुआरा global terrorist designated हो चुकी है यूएन ने उसको करना इस किया है as a designated terrorist in Pakistan और उसमें पाकिस्तान के 101 नियमा सी है उसमें मसूद अजार, थाफित चाहीद और बहुत सारे terrorists हैं यह जो relations इंडिया और पाकिस्तान के इसी बई से खराग जाए पाकिस्तान बोलता है इंडिया ने टर्रोरिस्त उखलाया है बड़ ऐसा कुछ नहीं जो 101 टर्रोरिस्त वहां पे designated हैं उसको देखते हुए, FATF की बैटक में पाकिस्तान को ग्रेलिष्ट किया गया और उसे 38 पॉइंट का एक टास्क दिया गया कि अगर इस पेस पे वह वर्क करेगा इन लोगों को जेल में डालेगा इन लोगों के मानी के सुर्स बंद करेगा, सुर्स बंद करेगा तो उसे ग्रेलिष्ट से वापस नॉर्मल लिष्ट में रखा जाएगा तो पाकिस्तान ने सिर्थ दिखावे के लिए इस पर कुछ इस्तितिवी काम किया था इसी को लेकि 2020 में, 19, 20 और 21 में भी, सीरीज ओब बैटक तो जो गवी थी, FATF में उन्हें सब में common मुद्दा था, वो common मुद्दा था पाकिस्तान को blacklist किया जाया या नहीं किया जाया और एक बैठक में तो पाकिस्तान blacklist होने ही वाला था मतलब ऐसी एक provision है वाप, FATF में, किसी भी countries को blacklist करने के लिए उनके members में voting होती है, और voting में अगर तीन members का तो वो blacklist होने सब बच जाता है, तो जो FATF की बैठा है कोई उसमें जो यह तरह में members थें उसमें से पाकिस्तान को exactly 3 members का इजाग हो लिया, अगर एक member भी कम हो तो तो पाकिस्तान उसी दिन blacklist हो गया हो था वो तीन members थें, तो पाकिस्तान's all-wether ally, चाइना, टर्की और एक surprising name था Malaysia का Malaysia का surprising name श्ले था क्योंकि जो Malaysia का President थे, कुछ दिन पहले इम्रान खान उसे मिले थे और इम्रान खान ने उनके मन में Islam Radicalization, Islamophobia को लेकर मतलब एक गलत धारना पैदा की और उसके भई से वो carry हो गया है, वो पाकिस्तान की तरफ carry हो गया और उन्होंने बचा लिया पाकिस्तान को blacklist का खैर इंडिया ने इसके लिए भी बुरा नहीं माना, कि वो उनके relation से हो जाने पर वो UNSC के जेनरल Assembly होती है, उसमें सब जो हिस्टेट के hits का बासन होता है, मोदी जी भी गए थे, शेख असीना भी गए थी उसमें उन्होंने इंडिया के जो article 370 और 35 ये को रिवोक किया, पांच अगस दोने रुमनिस को उसका उन्होंने criticize कर दिया, उन्होंने कह दिया कि इंडिया ने actions are disrespectful और वहां पे बहुत सारे human rights violation हो रहे इंडिया ने मलिशिया को पहले ही कहा था कि इंडिया की internal matter पर आप बात ना करें युदू focus on your own country, इंडिया की internal matter है कस्मीर, उस पर कोई बात ना करें और बहुत सारे countries भी इस पर बात मान की OIC जो और मैसमें की Islamic Corporation वही बीच-बीच में कस्मीर पर resolution पास कर देता है तेकि OIC भी जानता है और इंडिया भी जानता है कि OIC ऐसा इसलिए करता है क्योंकि पकिस्तान एक Islamic country और पकिस्तान की assistance पर उन्हें ऐसा करना पड़ता है लेकिन जब वही country, OIC में 57 country थे हैं उसमें में country जो सौधिया रहते है, लीडर उनका, UAE, Oman, Qatar यह सब country थे होगा individually diplomatic talk होता है तो उनका statement रहता है कि कस्मीर इंडिया का internal matter है उसमें हम focus नहीं करते हैं पर जब उस साथ में बैठते हैं OIC की meeting में तो कभी-कभी तो इंडिया के कहते हैं कि internal matter है ऐसे ही बोलता है तो इंडिया उनको इतना focus नहीं करता है और उनके focus करता है लेकि मलेशिया ने ऐसा कहा इंडिया को लगने लगा कि अगर इस सब तो हमीं सलागे रहे तो इंडिया जो crude oil आयात करता था इंडिया मलेशिया से उसे इंडिया ने रोक दिया क्यों रोक दिया ने कि अब बता जाओ तुम मेरे बारा में बुलो कि आप तुम्हारा थे और इंडिया नहीं ऑफिस यह नहीं कि आप पुझांग गास चारे बोड़ा है कि गौवर्मेंट ने ट्रेडर्स को बोल गिया कि मलेशिय से आयात मत कीजी इंडोनेसिया से कीजी कि मलेशिय और इंडोनेसिया दोनओ ट्रेड ऑएक्सपोर्टर से दोनों आप इक सफिफ कंपेटिशन रहता हैए इंडिया जाए तर मलेशिया से आयात करने का रिजन यह था कि लिगमेलेसिया आत क्रीपार्दा एक तो फ़रा साचीप पड़ता कि सस्ता पड़ता और दूस वह माहा से इंडोनेसिया से ले गया ही है फिर इंडिया में फैक्टर से उसको रिफाइन करवाई है तो उसमें सवरा जंजड रहा था इसलिए मलेसिया से प्रूड ओयात करता था लिकिन जब मलेशिया ने इंडिया के इंटर्नल मैटर्स में बोलना शुरू किया और इंडिय कि man a seconds one कि मर्जी लेकिन सब कुई थे मुझाना यह को इधर म Nepria कर दो बंच हुआ और इंडिया मैं पूंटे इंक्पोर्ट करता है और इंड़लिया सी वह बैसे मलेशिया भत छने में सैंट में नुक्सान हुआ मलेशिया के पीम ब्हुंतД लुक ध्यून तो उन्होंने कहा कि ताली एक खार्ट से नेगज़्टी हम भी कुछ सैंक्संस लगाएंगे यह बोली कि मलेशिया भी एक छोटा कंट्री पर निरुवर रहता है तो उस अहां नहीं पाया और वहां पे पोल्टिकल टर्मॉइल हुगा कि देखिए वह उन्होंने किया था उन्हें मदलब ब्रेण नहीं था जो भी नहीं था बदाया आप हम से कि जी आगे से हम इंडिया के ंट्ररणल मेटर पे नहीं बोलेंगे हैं और उन्होंने ऐक Lau rind magnet के बाद इंडिया ने मलेशिया से रोक, मलेशिया से पूरुण और और इंडोनेशिया से हम कर ने रह से इंडोनेशिया ने दो तीन मेरे तो सभी लगों बात ने ने भी प्राईस बढ़ा दिया उपर से म्तरा करता है तो यह एक जांपल था कि इंडिया की जो पावर सुप्रीम पावर की पुजिशन में जैसा कि BBC की रिपोर्ट में कहा गया था जैसा कि मैंने पहले की बताया आपको कि इंडिया कें पूटेंशियल सुपर पावर रहे वह बताया है फिर व्री एक की इंडिया कि देगे में सेंडियल फॉकेस एक इंडिया अपकेस और कैसे या पर आफ इन पॉलेसी AMBART करेंगे नेक्ष्ट विडियो में धर में जिए नेक्स बीडियो में नेहरुपपरियेट वार बात करेंगे वार राब्न नेंडिक पु करेंगे तो उसमें हम बात करेंगे कि कैसे इंडिया ने 1947 में प्रस्मीर वार हुआ इंडिया में बैसिकली 5 प्राइम मिनिस्टर्स ऐसे हुए हैं इन्होंने फॉरें ग्रिलिसंस को बदल के रख दिया एक से एक टर्मोई लाएं उस प्रियर के उन पांचो पीम्स में से सबसे में इस से पहले हैं इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर जय्वाल इनले हुइक उसके बाद तीन लागात्तार लाइन चाहेैं उसके बाद करेंगे प्राइम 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 पॉलसी को कैसे चेंज किया गया? सबसे पहले हम नेहरूस प्रियड से सुरू करेंगे, नेहरूस प्रियड में दो मेजर वर हुए हैं एक इंडिपेंडेंडन्स के समय कस्मीर वर, 1947 और इंडो-चाइन वर जो 82 में इंडिया और चाइना की दिशन में होगा इन वार्स के बारे में कर्चा करेंगे कि नहरु जी की P curvatureไม कहां कम या कहां की काहां केमिया है कि हों ध्यागा घरब दी काहां जıtा अगार्ण करेंques और जो अफगानिस्तान सीरीज वाली वीडियो के उस पर मैंने पहला वीडियो बनाया है कुछ दोफों जड़े होंगे कि मैं आगे तो नहीं बना रहा हूं तो उस पर भी हम बात करेंगे कि अफगानिस्तान एक बहुत बार टॉप हो जुता है सोवेट वार से लेके उसामा बिन लादेन का व्यूटिसी बिनाइन रावन का हमला उसके बाद हम यूएस इन्वेजन अफगानिस्तान 20 यर्स वड यूएस कुछ 20 यह में उनने क्या किया किया कैसे किया तालिबान के फॉल हुआ फिर राइस कैसे हुए पाकिस्तान चैना को व्यूटों इतना बड़ा रोल नहीं था अब खही हो सकता है महां पर रोल फ इंडिया दब फ्रोजेक्टस ऑफ इंडिया बेजर प्रोजेक्ट्स ऑपिंडिया विजbers वीजिवरा वीजगेन विल्ना अटर्थ अधरूर अधर्ड तालिबाएन तो यह सब पूरा टॉटीक अहमद साह मसूद के बेटे हैं, Northern Alliance, उनको किसका सपोर्ट मिल रहा है, क्या वो सरेंडर कर देंगे तालिबान के सामने हैं, फिर तालिबान को आउट कर सकते हैं अपना इस्तान से, इन सब मुद्धों पर चर्चा करने के लिए हम उसके डिटेर सीरी में आने पड़ेगी, एक कि अश्यां है, क्या है, क्या हैँ झालिबान के सकते हैं, फिर टालिबान के सामने हैं, इन सकते हैं, भी प्रचा कि छधने हैं!